ही सिस हम आपके और हमारी यूटूब चाघरेंग टेक्निकल नरेंद्र विडिय आज हम बात करेंंगे वन एड से देते हैं तो आज हम उसी एड के बारेंगे बात करेंगे फ्रेंट फ्रेंट वीडियो शुरू करने से पहले हम आपको बताते कि आगर आपने हमारी यूटूब चैलन टेक्निकल नरेंद्र को अगर अगर अपते सिस्क्राइब ने किया हो तो लाल बटर के ओपर क्लिक करके सिस्क्राइब कर ले और साथ इस बेल बटन को दबाते हैं ताकि हम जो भी नए वीडियो अप्लोड करें वह आपको नोटिफिशन जरी आसाने से मिल सके फिरेंट तो चली फिरेंट वीडियो को शुरू करते हैं सबसे पहले आपको बन एड ओपन इंस्टॉल करना पड़ेगा अगर आपने इंस्टॉल अभी तक नहीं क लाता है उसे हम बैंक अकांट में किसा ट्रांसफर करें धरींट चिफरण हम वनेर्ट के पैसो को बैंक अकॉंट में प्योंकिनसे ट्रांसफर करें तो चलिए watch video को शुरू करते हैं सबसे पहले आपको यहां पर यह से Home my माइ नेटवर्क और स्टेड्क का उप्सन दिख रह'llगा इसमें से आपको सेटिंग के ऊपर क्लिक करना अफ्रेंट जैसे ही आप सेटिंग के ऊपर कलिक करोगे कर ह। तो यह माइप्रोफिल award as my balance हैं से और आपको माई प्रोफाइल के उपर क्लिक करना है जैसी अब माई प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करोगे माई नेटवर्क एड्रेस मैई बैंक अकाउंट यह इसके ऊपर आप क्लिक करके आप अपना बैंक अकाउंट जोड़ सकते हैं यह मेरा नाम ना नए इंदर रहेगा मैं जेपूर से लोंग करता हूं और यह मेरा अकाउंट नंबर वोई मेरा एफसी कोड़ेंट अप इसे डिलिट करेंगे दूसरा आकाउंट भी चेंज कर सकते हैं अब बात आती है कि आप इन पैसों को अपने बैंक میں कैसे करेंगे ऐई इस میں दो उप्सन आते हैं कि आप अपने पेटेम में इन पैसों को डाल सकते हो और साथ यसाथ आप इन पैसों को अपने पेइक अकाउंट में भी ट्रांसफर कर सकते हो तो हम आपको दोनों कंडिशन बताएंगे आपको सबसे पहले मेरा जो एड बैलेंस एड एड बैलेंस है वो 30 रुपीज दिखा र अपने अकाउंट में फिरेंट तो चलते हैं कि इन पैसों को अपना हम अकाउंट में कैसे डालेंगे फिरेंट तो आपको इस एरो के उपर क्लिक करना है जैसे आप एरो के उपर क्लिक करोगे या पर आपको अमाउंट डालना है कि आप कितने पैसे ट्रांसफर करोगे फिर तो मेर को भी 10 रुपए डालना है फिर आपको डाला है 1Nate के पासपोर्ट जी तो यहां जैडिता है जी मैंने अपने पासपोर्ट डालने हैं अब आपको continue के ओपर क्लिक करना जैसे आप continue के ओपर क्लिक करोगे यह एक छोटा ची वीडियो दिखाता है तो चले इस वीडियो को भी हम देख लेते हैं हमने वीडियो देख लिए अब हम बेंक अकाउट के ओपर क्लिक करेंगे जैसे हम bank account के उपर click करते हैं यह cash out के उपर हम click करेंगे जैसे हम click करते हैं यह मेरा पैसा मेरे account के account में transfer हो चुका है friend अब एक और बार आपने को confirm करना पड़ेगा तो yes जैसे हम yes करते हैं यह देखे friend 10 रुपे मेरे you have successfully submit your cash out request यह मेरे account में transfer हो चुके friends हम अब आपको बताते हैं कि आप अपना पैसा paytm में कैसे transfer करोगे तो आपको वही position करनी है वही पास्पूर डालने है और यह cash out के उपर आपको click करना है अब चूज करना है कि आपको paytm में डालना है या bank account में डालना है तो हम चूज करें पैट्यम वही cash out यह मेरी number है और मैंने इसको पर cash out यह देखी friend you have successfully submitted the cash out request यह मेरे paytm के अंदर चलेगे हम आपको जी friend मेरे पास message भी आ चुका है कि आपके पैट्यम में कि दो रुपया और पचास पूसे कहां गया तो फ्रेंड जे transaction charging कट जाता है friend और फ्रेंड अगर आपको यह मेरा यह वीडियो पसंद आया friend तो प्लीज फ्रेंड वीडियो को लाइक कमेंट और शेयर साथी साथ सब्सक्राइब करना बिलकुल इना कुले friends झांके बेरान जैस्मान